फ्रेंड्स, I P L दो हज़ार बीस की ट्रेड विंडो शुरू हो चुकी है और ट्रेड विंडो शुरू होते ही दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से राजस्थान रॉयल्स को ट्रेड का ऑफर आ चुका है। दरअसल दिल्ली कैपिटल्स ने राजस्थान रॉयल्स के अजिंक्य रहाणे को अपनी टीम में शामिल करने के लिए राजस्थान रॉयल्स को चार करोड़ रुपए का ऑफर दिया था, लेकिन राजस्थान रॉयल्स ने इस ट्रेड के लिए लगभग मना कर दिया है, क्योंकि राजस्थान रॉयल्स के लिए अजिंक्य रहाणे ब्रांड एम्बेसडर है। जिस तरह से मुंबई इंडियंस के लिए हार्दिक पांड्या, रोहित शर्मा है, जिस तरह से आर सी बी के लिए विराट कोहली है, उसी तरह से राजस्थान रॉयल्स के लिए अजिंक्य रहाणे है। तो राजस्थान रॉयल्स ये ट्रेड नहीं करने वाली है। मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि इसके बाद फ्यूचर में राजस्थान रॉयल्स की टीम कौन सी ट्रेड करने वाली है, कौन से प्लेयर्स को करने वाली है अपने स्क्वाड और अपनी टीम में शामिल, ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं आपकी फेवरेट टीम जीते I P L दो हज़ार बीस का सीजन, तो नीचे का ही लाइक का बटन दिया होगा उसको जरूर दबा दें और हमारे चैनल को जरूर कर दें सब्सक्राइब। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें राजस्थान रॉयल्स के पच्चीस मेंबर के स्क्वाड्स की, तो राजस्थान रॉयल्स करंटली एक ऐसी टीम होगी जो बिल्कुल भी नहीं चाहेगी कि इनके प्लेयर्स ट्रेडिंग के द्वारा चले जाए दूसरी टीम में, क्योंकि राजस्थान रॉयल्स के overseas player Steven Smith, Ben Stokes, Jos Buttler, Jofra Archer और ओशन थॉमस, ये सारे ही प्लेयर्स काफ़ी गजब की फॉर्म में है। यानी राजस्थान रॉयल्स की प्लेइंग इलेवन में से ऑलमोस्ट छः से सात प्लेयर अभी करंटली इंटरनेशनल क्रिकेट में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और काफ़ी अच्छी फॉर्म में है। तो राजस्थान रॉयल्स तो चाहेगी कि वो ट्रेड से दूर रहे और अगर ट्रेड करे तो वो पैसों में ट्रेड करे, क्योंकि इनके बजट में करंटली सात पॉइंट एक पाँच करोड़ रुपए है, यानी लगभग सवा सात करोड़ रुपए इनके बजट में है। ये किसी भी प्लेयर्स को इन पैसों में ट्रेड कर पाएंगे अगर ये पैसों से ट्रेड करेंगे तो, पर ये टीम बिल्कुल भी प्लेयर एक्सचेंज नहीं करना चाहेगी। इसी कारण इन्होंने रहाणे के लिए भी मना कर दिया है। रहाणे के लिए इनको चार से लेकर पाँच करोड़ रुपए भी मिलने वाले थे, लेकिन राजस्थान रॉयल्स ने मना कर दिया क्योंकि ये अपने मेन प्लेयर्स को दूसरी टीम में बिल्कुल भी नहीं जाने देना चाहते हैं। और अगर हम बात करें इनके रिलीज प्लेयर्स की, तो राजस्थान रॉयल्स की टीम नीलामी से पहले पांच से लेकर छह खिलाड़ी करेगी रिलीज। इसके बाद इनके पर्स में हो जाएंगे लगभग बाईस से लेकर पच्चीस करोड़ रुपए, यानी इस टीम को कोई भी खिलाड़ी ट्रेड करने की आवश्यकता है ही नहीं, क्योंकि नीलामी में ये टीम काफी बड़ा अमाउंट लेकर जाने वाली है। और जहां तक लगता है आईपीएल की सारी टीमों में से राजस्थान रॉयल्स इस आईपीएल नीलामी में सबसे ज्यादा पैसे लेकर जाएगी। इन पैसों में ये कोई भी बड़ा प्लेयर अपनी टीम में शामिल कर सकती है, लेकिन ये कोई भी बड़ा प्लेयर शामिल नहीं करने वाली, क्योंकि इनकी टीम में बड़े प्लेयर की जगह है ही नहीं, क्योंकि इनके पास already Smith, Stokes, Buttler, Jofra Archer, Oshane Thomas जैसे बड़े प्लेयर हैं। ये टीम केवल मिडल ऑर्डर में बल्लेबाज पिक करेगी, इसके अलावा एक आधा इंडियन स्पिनर पिक करने वाली है। इसके बाद इनका स्क्वाड पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये था ओवरऑल इस वीडियो में राजस्थान रॉयल्स की ट्रेडिंग और ऑक्शन को लेकर सारी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को जरूर करें लाइक और चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब।